Welcome to my channel result 100 दोस्तों। तो आज हम लोग शुरू करने वाले हैं most important question in environment and ecology. तो इसमें हम लोग देखेंगे ना, जो भी environment ecology आपका फर्स्ट ईयर में नया सब्जेक्ट जुड़ा है, ठीक है। तो इसके मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो कि आपको शायद ना मिले फर्स्ट सेमेस्टर में, क्योंकि ये फाइनल सेमेस्टर में था, ठीक है। तो इसके मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में से जो भी important question मुझे लगे वो मैंने लिख दिए हैं। इसके बाहर आपका कोई भी एग्जामिनेशन में कोई भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है। अगर आप इतना तैयार करके चले जाएंगे तो आप आराम से अच्छे नंबर गेन कर ले जाएंगे, ठीक है। तो आपका इससे बाहर कुछ भी नहीं आने वाला है। तो हम आपको यूनिट वाइज Important question आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, इसके बाहर कुछ भी नहीं आने वाला है। तो सबसे पहले यूनिट में अगर हम लोग देखें तो आपका आता है define ecosystem, give an account of structure and function of an ecosystem. आपको ecosystem के बारे में अच्छे से जो है कि पढ़ना है, ठीक है, जो भी इसके स्ट्रक्चर और फंक्शन है। फिर आता है discuss the objective of sustainable development और अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट कैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट में कन्वर्ट हो जाता है, उसको आपको तैयार करके जाना है। फिर आता है define the term EIA, ठीक है, और describe the various steps used in EIA, जो कि आपको फर्स्ट यूनिट में मिलेगा। EIA इसका फुल फॉर्म मुझे याद नहीं है, ठीक है, बट आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा नीचे कमेंट बॉक्स में देख के। फिर आते हैं define environment and their types with scope and importance, ठीक है, ये आप तैयार, ये चारों पॉइंट्स आप तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद से आते हैं यूनिट टू में। तो यूनिट टू में हम देखें तो what is bio biogeochemical cycles, ठीक है, इसको आप तैयार करना है। फिर discuss in brief steps of nitrogen cycle का पूरा का पूरा ब्रीफ, मतलब विथ नीट डायग्राम एंड पूरा डिटेल, ठीक है, यूजेस हुआ, एडवांटेज डिसएडवांटेज जो भी आप तैयार कर पाए नाइट्रोजन साइकिल पे उसको। फिर कार्बन साइकिल, ठीक है, फिर solar energy and fossil fuels energy and renewable and non renewable energy resources, इसको आप पढ़ लीजिएगा। फिर how non conventional energy resources may contribute to a better environment, ठीक है, तो आपका कन्वेंशनल एनर्जी हुआ, नॉन कन्वेंशनल एनर्जी, ठीक है, इसको आप तैयार कर लेना है। फिर डिफाइन आर्सेनिकोसिस, ठीक है, discuss the study of arsenic poisoning in drinking water, discuss the impact of air pollution on plants, animals and materials, जो कि ये एक क्वेश्चन है, ठीक है। फिर ये है what are the various adverse effect of fluorosis, discuss the जो भी है, ठीक है, Nalgonda technique to defluoride the water. तो ये आपके क्वेश्चन जो है कि यूनिट टू में इंपॉर्टेंट है, इसके बाहर कुछ भी नहीं आएगा आपके एग्जामिनेशन में। अगर आप इतना तैयार कर ले जाएंगे तो आप 100% नंबर पा पाएंगे, ठीक है। तो आपको ये यूनिट वन के Important question और यूनिट टू के Important question, ठीक है, ये बनाना है, क्योंकि मैं पिछले पाँच से छः साल के पेपर्स में से एनालिसिस करके इसका बनाया हूँ, ठीक है। फिर यूनिट थ्री में देखें तो classify solid waste and discuss various disposal method with merits and demerits, ये क्वेश्चन तो आपका फिक्स और फिक्स गारंटी 100% आएगा, आपको देख लीजिएगा।
ये क्वेश्चन पक्का आना ही आना है। फिर आपका वाटर पोल्यूशन हुआ, discuss the impact of air pollution. Air pollution और वाटर पोल्यूशन में कोई एक आ सकता है, या फिर ये वाटर एक्ट, ठीक है। तो आपको ये तीनों क्वेश्चन मिलने ही मिलने हैं, या तो वाटर पॉल्यूशन या एयर पॉल्यूशन में कोई एक मिल जाएगा, या फिर ये वाटर एक्ट 1974 मिलेगा, और ये सॉलिड वेस्ट तो पक्का पक्का आएगा ही आएगा। तो यूनिट थ्री में ये चारों पॉइंट आपको 20 आउट ऑफ 20 गेन करने के लिए मैंने बनाए हैं, तो आप इसको एकदम तैयार करके जाइएगा। फिर यूनिट फोर में देखा तो what is ozone layer, ozone hole, फिर ओजोन लेयर, ठीक है, इसके बारे में आपको अच्छे से पढ़ के जाना है, ठीक है। ये क्वेश्चन अब 80% गारंटी मैं कह सकता हूँ कि ये क्वेश्चन आएगा। हाँ, बट ये green house effect and global warming ये तो पक्का आपका आना ही आना है। फिर आते हैं acid rain, what are the causes and effects of acid rain, इसके बारे में आपको पढ़ना है। फिर on what mechanism global warming is based upon, elaborate the various impacts of global warming, ठीक है। तो आपकी ये यूनिट फोर के जो भी ये चार मैंने important question बनाए हैं, इसमें से ही आपको क्वेश्चन मिलने वाला है, इसके बाहर कुछ भी नहीं मिलने वाला है। तो आपको इतना तैयार करके जाना है। फिर आते हैं यूनिट फाइव पे। तो यूनिट फाइव में देखें तो हम देखते हैं कि what do you mean by N G Os, write up the detail of the work taken by up any two Indian N G Os operated in India. Means दो ऐसे एन जी ओ के बारे में पूरा डिटेल लिखना है जो कि आपके इंडिया में काम करते हैं, ठीक है। और एन जी ओ होता क्या उसके बारे में लिखना है। फिर आता है discuss in detail environment act 1986 के बारे में। फिर how human education help in environment protection, discuss the policy of Indian government for development of women education. आपको ये मतलब यूनिट फाइव में ये important question है। तो मैं आपको बता दूं कि ये पहली बार सब्जेक्ट जुड़ा है फर्स्ट ईयर में, तो इसके previous year paper first semester में आप कहीं भी सर्च करेंगे तो आपको नहीं मिलेगा। ये फाइनल ईयर का सब्जेक्ट है, ठीक है। तो ये आपको जो है कि मैंने उससे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स में से मैंने बनाया है, मैंने पाँच छः साल के क्वेश्चन पेपर को एनालिसिस करके बनाया है, ठीक है। तो इसके बाहर आपको कोई भी क्वेश्चन मिलने वाला नहीं है, आपको इसमें से ही क्वेश्चन मिलेगा, आप देख लीजिएगा, ये मैं 100% श्योर हूँ, ठीक है। तो यूँ क्योंकि मोस्टली AKTU में सारे क्वेश्चन रिपीट होते हैं, ठीक है। तो ये जितने भी क्वेश्चन मुझे इंपॉर्टेंट लगे मैंने बना दिए हैं, ठीक है, क्योंकि यही क्वेश्चन बार बार रिपीट कर रहे थे उसमें, तो मैंने जितने भी अलग क्वेश्चन थे वो मैंने लिख दिए हैं। तो आप ये जो है कि इतना आप तैयार करके चले जाइए तो पक्का आप स्कोर अच्छा कर पाएंगे। फिर जो है कि और किसी सब्जेक्ट पे आपको important question बनवाने हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए with subject and subject code, and channel को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में जितना हो सके उतना शेयर कीजिए। सो धन्यवाद दोस्तों।